आज कई सालों के बाद मेरी प्यारी भतीजी आ रही है इस सुनी हवेली में बाहर आ जाएगी बर्षों का प्यार जलक आये के इसके बिलने पर ओ माई चाइल्ड तुम नहीं जानती हाव मच अमिस्ट यो आई लव यो राम बरो से राम बरो से कहां मर गया रहे तु काला लाम बरो से बाहर आएगी जार से कहां मेरी जार से बिलने बाद माई भुल प्यार बरो से प्यारा इसके इस बादो हागी कर दो है. क्वार्णे। चर करते हैं ठीपिल कि छीपिल कि अप्राइब कि प्राइब कि मुणर कि अप्राइब कि रे प्रोपन काुजर प्रोपस्ट कमाती। वाह, ब्यूटिफुल, ब्यूटिफुल, क्या बंगला है यार, वाह, और बंगले वाली, उफ, कहकर क्या फाइदा, अभी देखना, तुम्हारे अंकल मुझे देखेंगे न, धक्के देखर वहाँ निकाल देखेंगे, तुम मेरे दिल में बसे हो रवी, उसलिए अंकल अपन अंकल पर, फेल, देखो मैं अभी उनको फोन करती हूँ, और अभी तुम्हे पता चल जाएगा कि मुझे अंकल पर इतना भरोसा क्यों है, ठीक लिते, साच को आज कैसी, चलो, चलो, हाँ, मैं राना बोल रहा हूं सर, जी, वो लोग आ गए, हाँ सर वो तो कब क्या आ गए, आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए, तब तक समाल लेना, जी, जी सर, उचाईए, हाँ, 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 कैसे है, अंकल, आपको तो पता है ना, कि आपसे मिलवाने के लिए, मैं रवी को साथ लाई हूं, तो अंकल, अब हम चाहे तो अभी भी शादी कर सकते हैं ना, लेकिन छे महने के बाद तो हो जाओंगी ना, सुन लिया रवी, हाँ, हाँ, रवी तयार है अंकल, ये सोचना आपका काम है अंकल, अंकल, आपका बारे हैं, ओके अंकल, बाई, कुछ समझे, समझा, लेकिन पिंकी ये बताओ, वो बाहर कौन आने वाला है, वो बाहर, वैसे वो मेरे दूर के मामा लगते हैं, अब यो धर्मों के बच्चे, इधर आओ, एक मिनिट जरा दयान से सुनो, जरा कमर कसके रहना, और इन जुल्फों को भी सवार के रखना, पि को समझा दो, एक मिनिट, इधर आओ, मंदा को भी समझा देना, और यहां पर तमाम जितने भी नौकर हैं, उन सब को समझा देना, समझा, जाओ, मूबन करो, जाओ, अरे, लगता है चौधरी साहब आगे, चौधरी साहब, वो मैं बाद में बताओंगी, अभी चले, नमस्त लेकिन मेरी गटी जो है, बीच रास्ते में खड़ी हो गई, कहने लगी, जब तक पानी नी डालोगे, यहां से हिलूंगी ने, बड़ी मुश्कल से मिस्तरी मिला, तब जाके स्टार्ट हुई, और मेरी चौरी आ गई न, हाँ, वो तो गपकी आ गई, बिलकुल ठीक है, नम बता देंगे, राणा साब, लेकिन आप पहले आराम से बैठी है, चाय पानी पीचे है, उसके बार सब कुछ बता देंगे, हाँ, पिंकी, तुम अपने दोस्तों को साथ जाकर एंजॉय करो, माई यंग प्रन लेसिन तूमी, आम जस्त का मैं, ओके माई ओल्ड फ्रेंड, च भाई साब से बात कर लीजे, समझ क्या बलवन भाई, मारी छोरी एक छोरे से प्यार कर रही है, प्यार मुपत के तो हम भी कायल है, और प्यार मुपत के बीच में हमें दीवार नहीं बननी चाहिए, यहां कोई फिल्म तो बन नहीं रही है, कि हम विलिन बन के साबने खड़े हो जागए, लेकिन एक पते की बात कहूं बलवन भाई, देखो बलवन भाई, अपनी छोरी छे महीने के बाद बाले घो जाएगी न, फिर वो इस बंगले की नहीं, पूरी प्रापर्टी की मालकिन बन जाएगी न, और तुम तो अभी ट्रस्टी के हैसियस से ही सब सभाल रहे हो, हैं, अगर मुझ चाहेगी, तो तुम इस बंगले में भी नहीं रह पाओगे, और नहीं कुछ और सभाल पाओगे, हैं, भई मैं उस छोरे के लिए तुम्हें होश्यार कर रहा हूं, हमारी ब पच्ची की जान सांसत में पढ़ सकती है, और तुम भी किसी ठोर के नहीं रहोगे, इसलिए सोच समझ के हमारी छोरी की शादी उससे करना, करन कभी तो किताबु को अपने आप से अलग करो, सब लोग हाल में बैठे हैं, और तुम कमरे में गुसे बैठे हो, प्लीज कामने, डिस्टा मत करो, सिर्फ एक चेप्टर बाकी है, पढ़ना है तो मुझे पढ़ो न डालें, तुमें? हाँ, मेरी आखो में तुम्हारा ना ज़्क है, और कहां कहां लिखा है, तुमा तुमा तुमा। भार मत बताओ, बस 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 भूत हो गया, थोड़ा सा किताब पढ़नेदेना तो यार, अच्छा, लिवे इस प्लीज, चलो, कमान, फफॉ, चलो, बाक पही पढ़ने, यार, पढ़ने भी निए गेते हैं, हुझे दूर हटो क्यों? डर लगता है तुम्हे तुम्हेरे पास आजाओ शारा दर लिखल जाएगा हटो भी प्रिया के दोके में लिली मारी गई हो जाएगा बादा किया है वो जिन्दा नहीं बचेगी रख दो खोड रख दोके में लिली के साथ कमरे में थे ना? हाँ, मगर मैं बातरूम में था बाहर आया तो लिली को तलबते हुए देखा मगर वो मुझसे कुछ कहना चाहती थी उससे पहले ही लेकिन हट्या की वज़े क्या थी? लिली तो कल ही आई है यहाँ पर और लिली की तो किसी के साथ दुश्मनी भी नहीं थी वो कोई साथ की केरेक्टर ही होगा नहीं तो लिली का मड़ क्यों करता? पर शुपार में तो अईसा कुछ भी नहीं मिला जो इनकी हत्या का राज का पर्दा उठा सके या तो फिर कोई सुबूत मिल पाता सिरफ जगड़ा जुरूर हुआ था था किसे मुझसे ये शायद उस जगडे का फाइदा उठाकर मुझे कातिल साबित करना चाहता है मैंने असा नहीं का लेकिन हो जाया करता था यू शट अप अरे हम आपस में शक करते रहेंगे तो पुलिस तो हमें ही मुझे रिमान बैठेगी इंस्पेक्टर साब लिली को किसी बाहर के ही आदमी ने मारा है और मैं उसे जानती हूँ जानती हो जानती हूँ मतलब की करणा मुझे भी ऐसा महसूस हुआ था कि कोई साया म तेरी कमरे में इसका मतलब वह आदमी जो ना जाने कहां से आता है और कहां चला जाता है फिर आसपास मंडरा ने लगा है कौन है वो वही तो पता नहीं है इंस्पेक्टर लेकिन बिना बजाय हत्यां तो वही करता है और आज तक कई हत्ताओं के पोलिस को कोई सुराग नही हम लोगों के अलावा राम भरो से और बिल्रुबा कहा है वो दोनों पता नहीं सुबह से नजर नहीं आये आये तो पुलिस टेशन भेज़ देना हो पॉंच टेबल लास को ले जाने के दिजाम करो यह राम भरो से आखिर गया कहा होगा क्या सोच रहे हो नंदलार सोच रहाओ कि सारी जिंदगी मेरी किस्मत किस्मत में जिनदगी पर दोकरी करना लिखा है मजहाक मट करो क्या मैं कभी दौलत बनादी नहीं बन सकता क्या ये बंगला मेरा नहीं हो सकता सोचो, सोच लो हसी मत उड़ाओ आज इस बंगले के मालिक सेट जी है और 6 मैने के बाद इस बंगले की मालकिन मालकिन तुम हो जाओगी अगर मालकिन मर गई तो तो इस बंगले का मालिक कौन होगा बता, मैं पूछ रहा हूँ वो बता, मेरे पूछने से कही साब मर गए तो तो सीडी सी बात है फिर साब बंगले के मालिक अगर कही साब मर गए तो तो उनके नज़िक के रिष्टदार अगर कहीं रिष्टदार मर गए तो सारे रिष्टदार मर जाएंगे तो भी बंगले के मालिक तुम कभी नहीं बन सकते, बखवाश बन करो, मेरी किसमत को कोई नहीं बदर सकता, मुझे इस बंगले का मालिक बनना है, और मैं मालिक बन के ही रहूँगा, ये मैं बताता हूँ, ओ धर्मू, तुझार आओ, ओ भई रणे, ओ शाब नमस्ते, जा हूँआ, खाने का क्या होगा, नौकरानी मार्केट गई है, और मार्केट से वो कहीं और चली गई, पता नहीं, उसे चार-पास गंटा लाने में लेट होगा, थीक है, इंतिजार करना पनेगा, ओके बाई, तुम जाओ, भाई, इस वक्त तो मेरे हिसाब से, इंजॉय करने के लिए, अन्ताक्षी से बढ़िया कुछ नहीं हो सकता, क्य जो बच्चों को पसंद आए, वो खेल खेलो, और वैसे भी मुझे पुछके क्या फाइदा, मुझे तो खेलना नहीं है, नहीं अंकल नहीं, खेल तो आपको खेल नहीं होगा, और रही बात अन्ताक्षी जी, तो ये खेलते खेलते हम सब पक चुके हैं, क्यों, हाँ, क्यों तो खेल है, और इसी बहाने, हम लोग भी बच्चे बन जाएंगे थोड़ी दिर क्यों ये तो, हाइ एवरिबडी, हाइ पिंकी, हाइ, कल तुमने आते साथ मुझे फोन क्यों नहीं किया, मैं तो भूले गई थी, बैठे न, तैंक्यू, अरे भाई, क्या हो रहा है यहाँ, लुकाच पी खेले गा प्रोग्राम हो रहा है यहाँ पे, वाओ, उट ही एज़ भाई, छलो भाई चलो फिर साभ लोग को तो ईस, yeah यहाँ, प्रोलोग प्रोगोगोगोगो। 1, 2, 3, 4, 5, 95, 96, 97, 98, 99, आपी मैं चोपाने, आप चोपाने, आपी मैं चोपाने, बताना, बताना आपी कर दोस्टो होगे ले अनो, आप मनी मैं चोपाने, डिल्मट्रोख मा इस मैं शेयद काला से जो होगे लिताना जलओ जलओ तो पते के, या उदर होगे शाओ, छिले गाये शाया जलो जलो होगे अलो, जलो होगी नहीं northern ॅनो की जिए चुपके अ कि चुपके तुम लोग मैं आरहा हूं मैं आरहा हूं, हाँ. खाहाँ गए, खाहाँ गए क्या कजे हो कोई देख लेगा तुम्हें बहुत ही बदमाश हो चोड़ो ना कोई देख लेगा क्या है क्या हुआ है वह जए क्या क्या है क्या हुआ हुआ क्या हुआ हुआ और रजयर क्या हुआ हाँ क्या हुआ यहुआ? क्या हुआ? मैं आओं क्या? चा, चा, तब यह एड़ो क्या हुआ? अधीया? क्या हुआ? अरे, क्या हुआ? चलुँँँँटे देखो क्या हुआ? कैसे हुए यहाँ? तुछ! यह तो घचप हो गया. पुलिस को बोला, पुलिस को! अब लूग आपने ही करें आप इस्पेक्टर स्वागा आप लोगर जाएए आप लोगर जाएए नहीं आप वाँ वाँ अवाँ अवाल्दार जी सर लाँज को पंचनामा करके पॉस्टमाटम के लिए बेच दो आओ ने पुलिस पंके के बयान से जाहिर होता है कि जहां पर कतल हुआ वहाँ पर मिस पिंकी पहले से छुपी हुई थी और कातिल ने आकर उन पर वार किया वहाँ पर कुछ घना अंधेरा था हो सकता है कातिल ने मक्तूला को पिंकी समझ कर कट्स कर दिया हो सर आप कुछ पे अंधासा लगाए मतलब तो कातिल के पकड़े जाने से है न लेकिन सर मेरी समझ में ये नहीं आ रहा है कि पिंकी का कतल को या के क्यों करेगा कारण कुछ भी हो सकता है जलन लालच या आपसी दुश्मनी बहराल पिंकी का होशिया रहना बहुत जरूरी है वैसे मैं यहाँ सेक्यूर्टी का इंतिजाम करता है यहाँ पे सेक्यूर्टी की क्या सरूर्वत है ठेक लेकिन जब तक कातिल नहीं पकड़ा जाता आप लोगों में से कोई बाहर नहीं जाएगा और जिसे इंबर्जेंसी में जाना है तो फुलिश स्टेशन से पर्मिशन लेना बहुत जरूरी है ओकी बुट नाइट इंवाच सर इंकी हलो, हलो माई यंग फ्रेंड हलो, हलो माई यंग फ्रेंड हलो, हलो हाव यू वाइन मैं समझ सकता हूँ के तुम लोगों के दिल पे क्या गुजर रही होगी खास कर तुमारे दिल पे तुम यहाँ सब को गुमाने के ख्याल से लेकर रही थी लेकिन एक एक करके तुमारी दो सहीलियों का कतल हो गया मेरी समझ भी नहीं आ रहा है जिसने भी ये कतले किये हैं उसका उन दोनों ने क्या बिगा रहा था इस सवाल का जवाब धूनना बड़ा ही मुश्किल है रवी अगर इस सवाल का जवाब मिल जाये तो कातिल को पकड़ना उतना ही आसान हो जाएगा क्योंकि इस सवाल का जवाब नहीं मिल रहा मुझे शक है कि कातिल कहीं किसी और का भी कतल कर सकता है क्या कहा आपने क्या मतलब है मेरी मानो तो तुम लोग चले जाओ यहां से पुलिस से परमिशा लेने का चक्कर जो है वो सब हो जाएगा चिंता मत करो आप कहना क्या चाहते हैं क्या अब भी कातिल किसी और की जान ले सकता है कोई गयारेंटी भी तो नहीं कि किसी की जान नहीं जा सकती जान है तो जहान है तो आप भी क्यों नहीं चलते मैं तो वो इस बंगले को छोड़ कर कैसे जा सकता हूँ यहां से और तुम लोग चाहो तो जा सकते हो इसलिए कह रहा हूँ कि तुम लोग चले जाओ ना जी वो तो ठीक है लेकिन आज नहीं ठीक है यानि कि तुम ये समझाना चाहते हो कि अंकल से मेरी जान को खत्रा है इस बात का अंदासा तो कोई बेकूब भी लगा सकता है तुमारे खून उने के बाद अगर किसी को फाइदा है तो सिर्फ तुमारे अंकल को क्योंकि तुमारी प्रापरटी तुमारा बिजनस सब उनका हो जाएगा और उन पर किसी को शक भी नहीं होगा कि उन्होंने तुमारा खून करवाया है इसलिए वो गांधी नगर में रहकर तुमारा खून करवाना चाहते तुम होश में तो हो रवी देखो तुम ये समझ रहे हो कि अंकल को मुझसे जादा मेरी दौलत से प्यार है तुम बहुत बड़ा पाप कर रहे हो तुम अब देखो दुबार ऐसी बात की तो मैं नाराज हो जाऊंगी तुम से तुम चानते नहीं अंकल को दौलत से जादा और अपनी जान से जादा मुझसे प्यार है मैं तुम्हें कैसे समझाऊं पिंकी मुझे समझाने की कोई जूरत नहीं है समझाना है तो समझा अपने आपको जैसा तुम मेरे अंकल के बारे में सोच रहे हो न बसक कुछ भी नहीं है पिंकी ठीक है लेकिन तुम जिस गलत पहिमी में चल रही हो न इस गलत पहिमी के चलते अगर तुम्हें कुछ हुआ न तो मैं तुम्हें कभी माप नहीं करूँगा रभी न जीते जी न मर के न इंस्पेक्टर क्या प्रोग्रस है सर काफित तहकिकात के पाद मैं समझता हूँ इन मर्डर्स के पीछे सिर्फ दो वज़े है फर्स फर्स तो ये है सर कि सेट सुमेर चंद की भतीजी प्रिंकी को कोई मारना चाहता है वज़े लेकिन पुलिस को गुमराह करने के लिए वो दूसरी लर्कियों का कत्ल कर रहा है सर वज़े ये है कि सेट सुमेर चंद की जो भी संपती है चल अचल उसके मरने के बाद प्रिंकी की ही हो जाएगा प्रिंस बैचे चाहे लिए थेंक्यू सर तो ये कतू कौन करवा सकता है हो सकता है सुमेर चंद क्योंकि पिंकी के मरने के बाद सबसे ज़्यादा अगर है तो सेट सुमेर चंद को ही है हचसी आप किसा आधार पर कह सकते हैं कोई पिंकी कोई मारना चाहता है आधार तो बिल्कुल साफ है सर बंगले में काफी लड़के मौजूद है लेकिन कतल सिर्फ लड़के का हो रहा है आधार दूसरी वज़े क्या हो सकती है सर दूसरी वज़ा ये हो सकती है कि बंगले में काफे स्टुडेंट मौजूद है और जहां काफे स्टुडेंट मौजूद होते हैं वहां रंजिश भी हो जाती है और रंजिश कतल में बदल जाती है ये बात तो आप भी चांते हैं ज़रा खोल कर बोलिए सर जवान और गर्म खून और उपर से ये को एजूकेशन फिर फिल्मों का आसर इन जवान लड़कों पर इस कदर हावी है कि इनकी प्यार की रफ़तार आंधी की तरह आगे बढ़ती चली जाती है आज इससे प्यार किया कल उससे प्यार किया इस तरह क्या होता है रेगिंग होती है मन मुटा होते हैं और फिर कतल भी होते है हो सकता है कॉलेज के आपसी जड़फ हो मौके का फायदा उठा कर कोई बदला ले रहा हो येस सर यू आर वेरी राइट सर अब देखना है आगे क्या होता है अरे पेंकी भी कमाल करती है यार कितनी दिर हो गए अभी तक नहीं आई पेंकी आई मैं पेंकी नहीं निशा हूँ तुम यहां कैसे रावी तुम्हारे होटो पर निशा का नाम मुझे अच्छा नहीं लगता दिल में जनन होती है कमाल करती हो तुम भी दिल में जिसका प्यार होता है वो है पेंकी और होटो पे किसी और का नाम लो शाहिदे तुम करती होगी मैं नहीं करता हूँ मेरी भी वोटो पे से तुम्हारा ही नाम है जबसे मैंने तुम्हें पहले बार देखा है तबसे तुम्हें ही चाने लगी हूँ मेरे दिल में भी तुम्हारी तस्रेवी कहो जो चाकू से चील के दिखाओ चाकू की बातें प्रेमी नहीं बातिल किया करने अपने अपना तरीका है प्यार के बदले प्यार और वार के बदले वार ये तुम्हारी गलत फैमी है निशा रवी और निश्या का मिलन आज तक नहीं हुआ और इसे भगवान भी नहीं मिला सकता तुम क्या मिलाओगी समझी मैं भी देखती हूँ रवी एक ना एक दिन मैं तुम्हारा प्यार पाके हिराऊंगी देखती हूँ पेंकी तुमसी कैसे मिलते है क्या हुआ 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 है क्या हुआ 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 कर दो, कर दो, कर दो दो हुआ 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 है हुआ है यह साब कैसे हुआ बिठा रेश्मा को उस चाकू का पता चल गया था जिसे लिली का खून हुआ था मैंने पुलिस को इनफर्म करने की कोशिश भी की लेकिन वहां किसने फोन तक नहीं उठाया और हम लोग तो खुद पुलिस टेशन की और रवाना हुए थे ताकि उस चाकू को पुलिस के हमाले कर सकें लेकिन वो रास्ते में गुंती मिल गए और उसे बीच वो चाकू का है वो भी कहीं नहीं मिला इसका मतलब रेश्मा का खून उस चाकू की वज़े से हुआ है उस कातिल को पकड़े जाने का दर होगा इसलिए उसने चाकू चीनते हुए रेश्मा का खून कर दिया वो जो भी हैं उसे हम छोड़ेगी नहीं पहने दिजिए आप लोग कुछ नहीं कर सकते एक वो आपके पुलिस टेशन में कोई फोन नहीं उठाता और दूसरा खाबर देने का कोई भी जर्याद दुरूस नहीं है आप लोग क्या कारवाई करेंगे हाँ फोन खराबता तो उसमें पुलिस क्या करेंगे मगर किया आया है मुझरिम कहते हैं वो भी कोई कसौर नहीं आपका कोई कुसौर आप बोलना भी जैज में लेकिन हमारी भी तो कुछ मझबूरिया वाह आप भी मझबूर हैं जनता भी मझबूर हैं ताकतवर तो हैं। सिर्थ गुने गार क्यों, क्या चवाब दूँगी मैं मिस्टर खुराना को, उनके घर वालों को, मैं अपने दोस्तों को यहां पिकने के लिए लाए थी, उनके हट्या के लिए नहीं, इंस्पेक्टर सहाब, मुझे कातिल चाहिए, कातिल, मजबूरी का एक्स्प्लिनेशन नहीं इंस्पेक्टर सहाब, यह खुन हमारे खांदान पर धब्बा है, अगर वो हत्यारा पकड़ा नहीं गया न, तो मैं आपकी नौक्री की हत्या कर दूँगा कोई किसी की भी हत्या करे, मैं रेश्मा को खोच चुका हूँ, रेश्मा यह क्या हो रहा है जेम्स बॉन, 007 हम लोग चूक रहे हैं, लेकिन इसमें बदनामी पुलिस की होगी, वो कातिल को ढून नहीं पाएंगे, लेकिन हम, हम ढून दिका लें कातिल को, बोलो कैसे, चुटकी बजा जा, राइट, यू आर एक्टली राइट, यही एक तरीका है, अब सवाल यह उड़ता है, कि कातिल लड़कियों का ही कतल क्यू करता है, क्या लड़कों का अकाल पढ़ गया है, 007 यह तो कातिल की चुटकी बजा के ही पता चल सकता है, राइट, तो चलो, कहीं चल कर चुटकी बजाते हैं, कम ओन, जेम्स बॉन, कम ओन, पॉलो मी, येस, रभी तुम अभी तक सोई नहीं तुम तो चानती हो पिक्की इतने बड़े भास्से के बाद भला नीन किसे आ सकती है और इंस्पेक्टर साहब भी कहते हैं अब किसी का भी कतल हो सकते है देखो ऐसा कुछ भी नहीं है तुम सोजाओ यहीं सोजाओ मैं प्लीज यहां पागल हो गए हो तुमसे तो अकेले रहना ही ठीक है और चौदु अंकल जानेंगे तो क्या होगा पता है तुमको वैसे भी खोडाने खास्ता हमारा कोई दिश्मान हुआ तो मैंने कहा ना तुम ऐसा मत सोचो अब अच्छे बच्चे की तरह सोजाओ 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 गुद्नाइट वाइट रवी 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 अरे पिंकी तुम माट्टे प्रया कैया हुआ रवी मैं बात्रूमे थी तब जिर्की से किसी का साया देखा। पिंखी, तुम्हारा वहम होगा। ने ने रवी, मैं सच कह रही हूँ। ठीके में जाके जाके देखता हूं। तुम मच जाना, तुम मच जाना, वो सकता है, मेरा वहम है हो। चलो ठीक है अब तुम कभी भी अपने रूम में मत सोना ठीक है मेरे साथ सोठो जटक वो कातिल पकड़ा नहीं जाए चीक है कुछ खबर लाए जेम्स बॉंड 007 आज मैं बहुत अच्छी खबर लाया हूँ चुटकी बजा के पुलिस को अभी तक कातिल का कोई सुराग नहीं मिला और नहीं मिलने का चांस है वेरी गुड जेम्स बॉंड वेरी गुड तुम्हारी इस खुश खबरी पर खुश हुए हम और हम तुम्हें एक नायाब तफ़ा देए ये लो जेम्स बॉंड ये ब्रेट का एक पीस है इसे पानी में डूबा डूबा के खा इससे तुम्हारी सेहत में चार चार चांद लग जाएंगे 007 इस नायाब तुफ़े के लिए मैं तुम्हारा किश्मों से शुक्रियादा करूं मेरा मन तो इसे खाने के लिए मचल रहा है लेकिन अपने मन को कंट्रोल करके मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ ठीक है हम आपको इजाज़त देते हैं 007 आज हमें उपर वाले ने बड़ा अच्छा मौका दिया है अगर हमने कातिल को ढून निकाला तो वही लोग जो हमें उल्लू और गधा समझते हैं ये उनके मूपर एक करारी चपत होगी और हमारी गिंती दुनिया के बड़े अच्छा कहलाएंगे पेताज बाश्याओ अख़बारों में पेपरों में टीवी में हमारा पोटू आएगा 007 वो शुब दिन कम आएगा वो शुब दुन भी आएगा जेम्स बॉन बहुत जल्दा आएगा लेकिन वो शुब दिन आने से पहले आपको एक्शन लेने होंग जेम्स बॉन बॉस यह तो मेरा नायाब तौफा था इस नायाब तौफे के साथ वह दिन आने दीजिए मैं आपको एक समुसा भी दिया करूंगा जेम्स बॉन कम आन फॉलो मी भाई मैं परेशान हो गया हूँ मुझे बात कुछ समझ भी नहीं आ रही है मामला क्या चल रहा है क्या मालूम वो तो यही कह रहे है कि कातिल अपनी छोरी पिंकी की जान लेना चाता है कोई पिंकी की जान क्यूं लेना चाता है मुझे तो कुछ समझ भी नहीं आ रहा है मैं बाहर काम में फसा हुआ वो वपस भी नहीं आ पा रहा हूँ पता नहीं इसमें किसको क्या फायदा है भाई जिसे उसे मारने से फायदा पहुचे वो इसे जिन्दा ही क्यो छोड़ेगा देखो उसके मरने से सबसे ज़्यादा फायदा मुझे होने वाला लेकिन मैं तो और मैं परेशान सरफ इसलिए हूँ कि वो फोन हो सकता है जो उसके जान के पिछे पड़ा है पर ये सोचो कि उसे मारने से फाइदा किसे पहुचेगा तुमारी सुईया टक गई है क्या बार बार एक ही बात कह रहे हो फोन रखो हाँ भाई अब मैं फोन रखता हो हाँ नमस्ते कही जा रहे हो क्या ही नहीं जा रहा हूँ मैं तो फिर ये हीरो क्यों बन रहे हो कहे देना मेरे दिल की बात क्या मैं कोशिज करूँ तो मैं फिल्मों में हीरो बन सकता हूँ क्या हे भगवान इस मूर को कैसे समझाएं अरे तेरा सोच तो समझकर तो ही बोलना हूँ अगर मैं फिल्मों में हिरो बन किया तो तो तेरा क्या होगा क्या होगा लोग तुझे सुपरिश्टार ननलाल की बीबी कहा करें अच्छा तुम सल्मान खान और सारुक खान की बीबी की तरह ऐस करोगी दौलत तुमारे कदमों में होगी और तुम रानी की तरह ऐस करोगी सल्मान खान ने तो शादी ने की तो से क्या हुआ तुम गोविंदा की बीबी की तरह बन कर राज करोगी तुम क्या करोगी मैं करिस्मा कफूर के साथ जांस करूँगा और रवीना खंडान के साथ नाचूँगा और मादरी दिचीत के साथ इस लड़ा करूँगा और ट्विंकल खंडा के साथ आख मारूँगा और जानती हो रानी मुकरजी के साथ जाऊँगा खंडाला शुकर है आज तो तुम्हारे हाथ में किताब नहीं है तुमने तो खामका डिस्टाप करके रख दिया जानती हो यहां का क्या महल बना हुआ है क्या? मैं यह सोचने की कोशिश कर रहा हूँ कि आखे रजिनिका का कतल हुआ जबकि कातिल पिंकी को मारने आया था पिंकी बजगई यानि अब भी जान उसकी खत्रे में है वो ज़रूर उसे मारना चाहेगा आखिर उसे उसे मार कर क्या फायदा मिलेगा? तुम बता सकती हो? मुझे नहीं जानना तो जानो नहीं जाना तो मत जानो हाई रॉकी हाई हाव आई यो आइं फाइन लिली से बहुत प्यार करते थे ना मेरे बारे में क्या ख्यार लेकिन आवारा नहीं हूँ मेरे दिल तुम पर आगया है मैं तुमें प्यार करने लगी हूँ अगर तुम मुझे अपने प्यार के लाइक समझते हो तो मेरा हाथ थाम लो वान्ना गुडबाई कह दो जादा सोचो मत मना कर दो या हाथ थाम लो हम यहाँ घूमने आएं इंजॉय करने आएं तुम तुम ने समझते पैंकी मैं तुमें कितना चाहता हूँ कितना प्यार करता हूँ मैं तुमको नहीं बता सकता हूँ बतार बतारह को को अहाँ तुमें वाचा हूँ स्वाँ प्यारो सुम्ट बतार्श स्वाँ स्वाँ छो कि अःफ्य दोला पना लिकश्ताइने का सबचे साथ नहीं नहीं उमें लुला का सबना भॉकेता जहूनत्रा वे तो को नहीं हो जब हम्गे अऎ मेजितांटा इनलि ए माला आर आर क albums को के अज तौर है लुकता दो है मैं आमने आर कえー आर आर की ता सलीर आ अएग तो अच्छा यह वता और तुमने कैस हो जा देखोंगी कातिल के बारे में तुम्हारा क्या ख्याले वैसे सच कहूं तो मुझे भी इन बातों पे तुलकुल यकीन नहीं होता तो फिर आओ मज़े करे आओ भी क्या हुआ कामी करन से जगडा हो गया क्या अइसा कुछ नहीं है लेकिन आप भी सबज़ें वह प्यार करने के काविली नहीं है यहां आकर करन ने तुम्हें प्यार नहीं किया एक बार भी नहीं ओ गॉड डिस टू मच तो अब तो तुम करन को भूली जाओ हाँ हाँ भूली जाओंगी मैंसे तो मैं रात में कमरे में आऊँगा तुम दर्वाजा लॉक मत करना लेकिन लेकिन वेकिन कुछ ने किसी को कुछ पता नहीं चलेगा कामनी कुछ नहीं सुनना मुझे तुम्हें सुनना होगा कामनी कल रात मैंने तुम्हारे साथ जो स्लोग किया उसके लिए माफी चाहता हूं ऐसा हां कामनी और आज से मैं कितावे पढ़ना भी छोड़ दूगा सिर्फ तुम्हें पढ़ूगा कामनी सिर्फ तुम्हें और आज सबके सोजाने के बाद तुम्हारे कमरे में सिर्फ तुम्हें पढ़ने आ रहा हूं कामनी नहीं नहीं मत आना प्लीज देखो प्लीज प्लीज कुछ नहीं मैं आ रहा हूं आ रहा हूं ओके अब क्या होगा तुम चले जाओ विक्रा करन कभी भी आ सकता है आएगा तो देखा जाएगा समझते क्यों नहीं हो विक्रा आज कुछ में कहा है विक्रा आएगा प्लत कोपा है नख्ता नावल को प्लत कि गड़ में, प्लत कि आप होड़ी. तुम छोड़ो मुझे विक्रम, शायद करन आ गया है, हाटो, तुम जाके छुप जाओ कहीं Oh, God. I am confused समझ में नहीं आता ये श्रीमति राय थी कौन और उनका इस हवेली से क्या तालुक था जो भी रहा होगा लेकिन एक बात साफ है मिसिस राओ का कतल किसी खास रास को हम से छुपाने के मकसद से ही किया गया है येस ये बात है इसका मतलब ये भी हो सकता है के उस कातल को पहले से ही पता था कि हम श्रीमति राय से मिलने जाने वाले हैं हां ये भी हो सकता है लेकिन वो है कौन रभी मुझे तो उस आदमी पे शक है जिसने मुंब 하면서 जाते वक्त हमारा तीछा किया और अटाक किया था निश्ची तुरुप से कुछ भी कहना मुश्किल है प्रिया क्या बात है बेटी मुंबई से आने के बाद तुमने बताया नहीं कि मिसिस राई से क्या जानकरी मिली हमारे वहाँ पहुचने से पहले ही उनका कतल कर दिया गया था मादर ये तो बहुत बुरे हुआ बहुत बुरा तो उस कातिल का होने वाला है जब हम उस तक पहुच जाएंगे फिर भी मिसिस राई के पास जाना तो तुम्हारा बेकरी रहा न नहीं हमें वहाँ भी कुछ क्लू मिले हैं क्लू? वो क्या? वो सब जब तक हम खुद कन्फरम नहीं कर लेते तब तक हम आपको नहीं बता सकते लेकिन मुझसे चुपाने की क्या दरूद है? दिवारों के भी कान होते हैं अंकल और जो सच्छ होगा वो सब के सामने आ ही जाएगा हाँ वो तो है अच्छा अंकल हम लोग चल के हैं गुद नाइट कातिन को ढूड़ने की बहुत कोशिश कर रहे हैं बगवान इंकी मदद कर रहे हैं अरे तुम अच्छ को अकले में यहां क्या कर रही है कितना कली ओगा गया है पहले लड़के लड़किश्चा का εκशार करते थी आज हम तुम्हारा थाश्या कर रहे है तुम्हें दर नहीं लगता किस बात से मौस से यहां पर खूनपे खून हो रहे है और तुम्हें खौफ तक नहीं चेरफ जिन्दगी है बेवफा, एक दिन ठुक रहेगी मौत महभूबा है, साथ लेके जाएगी वैसे भी मुझे डर किस बात का जब तुम मेरे साथ होते हो तो यूनो मुझे डर नहीं लगता अरे, कहा जा रहे हूँ Excuse me बचाओ, बचाओ ओ शिट मजाक करेगी, तुम्हें पास बुलाने का यही एक बहाना था बचाओ ए लोक, तुमने अगर दुबार मजाक किया न तो मैं छोड़ूगा नहीं यही न मैं भी जाती हूँ कि तुम मुझे कप्पी ना छोड़ू पक्ड़ू ना पक्ड़ू ना स्टुपी को मैं भी कर में बचाओ स्टुपी यह मुझे नहीं माने की स्टुपी यह.. बच्छाओ। क्या हुआ? वो मुझे माना जाता है देखो तु माजा कर रहा हुआ? नहीं सै चुर रहा हुआ वो मुझे माना जाता है वाप पुलिस को फोन करते हैं चलो पुलिस को फोन करते हैं चलो देखो नज़र रखना हुआ इस्पेक्टर साफ आप यहां बात क्या है? यह बताओ पिंकी कहा है पिंकी ने कमरे में है और अकेली है? लेकिन सैर बात क्या है? उसे अकेली रहने दो आज रात कातिल उसे मारने आने वाला है हाँ? और हमने पुलिस का जाल चारो तरफ बिछा रखा है कातिल किसी तरह भी बच कर जा नहीं पाएगा यह आपको पक्का यकीन है? बेटे वर्दी की सितारे योही नहीं लगा करते संधे मैं भी आपके साथ नहीं और मैं भी गड़ नव वेटन बाइच कमान अरे अंकल अंकल कितना अच्छा गेटब है एक दो हिंदी तलकी विलन की तरह अंकल क्या हुआ? और choking युँँँँँँँँँ यहonceँँँँँँँ यह फुँँँँँँँँँँँड़ यह purशा हुआ यह कि बंदी यह सुँँँँँँ यह किख युँऊँँँँह जूप जो रावी वारना इस लड़की के गरदन काटके फेख दूगा मैं तुम ऐसा नहीं कर सकते हैं तुम इस लड़की को कुछ नहीं कर सकते हैं बेतर हैं, पिंकी को तुच्छोड़े, राणा तुम बेरी बात मान दो, राणा तुम ऐसा नहीं कर सकते, कोई अपनी जगा से नहीं लेगा, कोई अपनी जगा से नहीं लेगा, तो ये खुड तुम कर रहे थे, राणा जी, लेकिन ये कतल से किये क्यों है, किसी भी लड़की में, किसी गैर मर्ट की बाहु में देखका है, मुझे हमेशा अपनी बीबी की बेवफाई याद आती है, और इसी हालत में मैं इसी के साथ कुछ भी कर गुज़रता हूँ, जोड़ दो, ना जाने मुझे कौन सा पागल्पन है, ये साइकिक है, इसे पागल्पन के दोरे पड़ते हैं, मैं साइकिक हूँ, और इस पागल्पन में मैंने इधर ही नहीं, ना जाने कहां कहां कितने कतल की हैं, सिर्फ इसलियों कि तुभारी घरवाली भाग गई थी, एक वक्त था इंस्पेक्टर सहाब, जब मैं भी एक शरीफ इंसान था, ओके डार्ली मैं जलता हूँ, आज शाम को घर जल्दी आ जाना, क्यों, कोई एक खास बात है, बस यूही, ठीक है, कितने कितने को शवार इंस्पेक्टर से जाना, क्यों, क्यों जल्दी को उresso हाँ, लुट थे आना, कितने के वाग रूता है, भूता है, वग रोफ इंस्वेक्टर सहाइ, जल्स बाता है, लफान दो कर्म gonna कमा हम भी नहां खुआण C